नमस्कार दोस्तों, ABC health tips YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। हिचकी बंद करने के इन सभी आठ घरेलू और आयुर्वेदिक उपायों के बारे में जानने के लिए आप पूरी वीडियो को बगैर स्किप के अंत तक देखिए और अगर यह जानकारी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कई बार जल्दी खाना खाने, ज्यादा गर्म खाने, तीखा खाने, बिना रुके पानी पीने आदि जैसी वजहों से हिचकी आनी शुरू हो जाती है और फिर यह देर तक परेशान करती रहती है। कहते हैं कि अगर हिचकी आए तो समझ लीजिए कोई आपको याद कर रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। अचानक से मौसम बदलने, गर्म के बाद कुछ ठंडा खा लेने, सिगरेट पीने से, यहां तक कि ज्यादा चिंता करने तक से हिचकी आने लगती है। लेकिन कुछ असरदार तरीकों से इसे तुरंत रोका जा सकता है। हिचकी कम करने का पहला और सबसे असरदार घरेलू उपाय है एक चुटकी हल्दी पाउडर और हल्का गर्म दूध का सेवन करना। इसके लिए आप अपनी चुटकी में हल्दी पाउडर लेकर उसे अपने मुंह में जीभ के काफी अंदर तालू वाले हिस्से के ठीक नीचे जीभ पर रखें और तुरंत एक घूंट हल्का गर्म दूध पी लें। आपकी हिचकी फौरन एक सेकंड के अंदर खत्म हो जाएगी। यह आजमाया हुआ नुस्खा है। गांव में हिचकी भगाने के लिए इस उपाय को बहुत अपनाया जाता है। हिचकी खत्म करने का दूसरा सबसे असरदार उपाय है अचानक से ध्यान भटकाना। जी हाँ, यह एक साइकोलॉजिकल उपाय है हिचकी दूर करने का। अगर आप ऐसी जगह हैं जहां पर कोई भी दूसरा घरेलू उपाय अपनाना संभव नहीं है, तब आप इस उपाय से हिचकी को भगा सकते हैं। लेकिन इस उपाय को कोई दूसरा व्यक्ति ही आप पर कर सकता है, आप खुद नहीं। जानकारों का कहना है कि जब हिचकी आए और उसी समय कोई आपको हैरान कर देने वाली खबर सुनाए तो इससे हिचकी आनी तुरंत बंद हो जाती है। दरअसल ध्यान भटकने से हिचकी रुक जाती है। आज भी गांव में रहने वाले बड़े बुजुर्ग इस उपाय से किसी की भी आ रही हिचकी को रोक देते हैं। अगर किसी को हिचकी आ रही हो तो उसे कोई चौंकाने वाली खबर सुनाइए जिससे कि वह एकाएक अचंभित हो जाए। उसके अचंभित होते ही उसकी हिचकी आनी बंद हो जाएगी। आप उससे बोल सकते हैं, क्या मेरे भाई की किताब तुमने चुराई है? ऐसे ही कुछ झटके देने वाली नई और झूठी खबरें। हिचकी दूर करने के तीसरे घरेलू उपाय के तौर पर एक चम्मच शहद चाटना। जी हाँ, यह थ्योरी कहती है कि हिचकी आने पर एक चम्मच शहद खाना फायदेमंद रहता है। अचानक से शरीर को मिलने वाली शहद की मिठास नर्व्स को संतुलित करती है, जिससे हिचकी आनी बंद हो जाती है। हिचकी दूर करने के चौथे उपाय के तौर पर एक चम्मच पीनट बटर खाएं। पीनट बटर खाने से हिचकी दूर हो जाती है। जब यह आपके दांत और जीभ से होते हुए खाने की नली में उतरता है तो इससे सांस लेने की क्रिया भी प्रभावित होती है और हिचकी रुक जाती है। हिचकी दूर करने के पांचवें घरेलू उपाय के तौर पर पेपर बैग में सांस लेना। पेपर बैग में 10 बार सांस अंदर लेने और छोड़ने से हिचकी रुक जाती है। इससे खून में कार्बन डाइऑक्साइड का लेवल थोड़ा बढ़ जाता है, जो नर्व्स को रिलैक्स करता है, जिससे हिचकी रुक जाती है। हिचकी दूर करने के छठे घरेलू उपाय के तौर पर नींबू चबाएं। जी हाँ, अगर अल्कोहल पीने की वजह से हिचकी आ रही है तो नींबू चबाकर भी हिचकी रोक सकते हैं। नींबू का एक चौथाई टुकड़ा काटकर मुंह में डालें, फौरन हिचकी में आराम आ जाएगा। हिचकी दूर करने के सातवें घरेलू उपाय के तौर पर कुछ पल के लिए अपनी सांस रोक लें। जानकारों का कहना है कि जब भी हिचकी आए तो अपनी सांसों को कुछ पल के लिए रोक लेना चाहिए। यह बहुत ही पुराना नुस्खा है और इससे हिचकी रोकने में खूब मदद मिलती है।
हिचकी दूर करने का आठवें घरेलू उपाय के तौर पर एक गिलास ठंडा पानी पिएं। आपको बता दूं कि हिचकी आने पर तुरंत ठंडा पानी पीने से हिचकी रुक जाती है। पानी पीते समय अपनी नाक बंद कर लें। इन आठ उपायों में से आपको जो भी उपाय अच्छा लगे और तत्काल आपके पास उपलब्ध हो उसे यूज में लाकर अपनी हिचकी को बाय बाय कर सकते हैं। अगर इसके बावजूद भी आपकी परेशानी ठीक न हो रही हो तो तुरंत अपने नजदीकी डॉक्टर से परामर्श लें। उम्मीद करता हूं हमारी ये छोटी सी जानकारी आपके लिए जरूर हेल्पफुल रही होगी। अगर आयुर्वेदिक घरेलू इलाज से संबंधित ऐसा वीडियो देखना पसंद हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए।